नमस्कार बच्चों, welcome back to my YouTube channel geography Guru. आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, आज हम बात करने वाले हैं क्लास 11 Pol Science की और डिस्कस करेंगे हम क्लास 11 Pol Science के एनुअल एग्जाम के Sample Question Paper को। जहां तक आपके Sample Question Paper की बात है तो देखिए, चाहे आप बोर्ड क्लास के स्टूडेंट हो, चाहे आप नॉन बोर्ड क्लास के स्टूडेंट्स हो, ये Sample Question Paper हमेशा इंपॉर्टेंट होता है, एक इंपॉर्टेंट टूल होता है टॉपर्स के लिए। जब हम Sample Question Paper को सॉल्व करते हैं तो कई सारी चीज़ें हमारी क्लियर हो जाती है। जैसे सबसे पहले तो हमारा पैटर्न को लेकर के एक कंसेप्ट क्लियर होता है कि कितने वन मार्कर क्वेश्चन रहेंगे, कितने आपके फाइव मार्कर क्वेश्चन रहेंगे, कितने आपके केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस रहने हैं, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस का क्या कुछ रहेगा। तो उसके बाद जब हम रिवीजन में जाते हैं तो हमारा फोकस लेवल है वो इंक्रीज होता है, क्योंकि वो माइंड में क्लिक करता है कि भाई इस टाइप के क्वेश्चन है एग्जाम में रहेंगे, हमें इसके ऊपर इतना फोकस करना है। ओके, सेकेंड थिंग, जब हम Sample Question Paper को सॉल्व करने बैठते हैं, मान लीजिए कि हमारी प्रिपरेशन अच्छी खासी ठीक ठाक चल रही है, ऑलरेडी हम सिलेबस को रिवाइज कर चुके हैं, तो जब हम Sample Question Paper को सॉल्व करेंगे और हमें लगेगा कि भाई ये भी आ रहा है, ये भी आ रहा है, सब कुछ आ रहा है, तो हमारा मोराल है वो बूस्ट होता है। तो हमारे लिए वो बेटर होता है कि जब मोराल बूस्ट होता है, सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो हम थोड़ा सा और ज़्यादा फोकस कर पाते हैं। दूसरा, इन केस कि हमारी प्रिपरेशन ठीक नहीं जा रही, अभी आकर के हमें पता चला कि भाई ये सब्जेक्ट भी हमारे पास है, ये भी पढ़ना है, एग्जाम पास में आ चुके हैं, तो उस वक्त जब हम Sample Question Paper को सॉल्व करते हैं तो बहुत सारे कंसेप्ट हमारे क्लियर नहीं होते, हमें लगता है कि ये तो काफ़ी ज़्यादा टफ हो गया, डिफ़िकल्ट लग, हमें लगता है कि ये क्वेश्चन तो हमारे सर के ऊपर से जा रहे हैं। तो उस वक्त भी ज़रूरी होता है कि उससे भी हमारे ऊपर थोड़ा सा प्रेशर आता है और हमें लगता है कि कुछ तो करना पड़ेगा, हाथ पैर मारने पड़ेंगे, तो उसमें भी हमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाती है Sample Question Paper से। इसके साथ साथ एक और चीज़ भी होती है कि Sample Question Paper से क्वेश्चन के लैंग्वेज के साथ साथ जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, उसको लेकर के भी हमारा माइंड है थोड़ा क्लियर हो पाता है। ओके, तो आज हम ऐसा ही एक Sample Question Paper है आपके साथ शेयर करने वाले हैं, विद solution हम बात करेंगे। हालांकि थोड़ा सा हम अपनी ट्रेन को, अपनी गाड़ी को दौड़ा करके चलेंगे, क्योंकि इतना ज़्यादा डिटेल में, डीप में हम नहीं जाएंगे, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। इसमें हमने सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो इंक्लूड किए। Let's begin, चलिए शुरुआत करते हैं। इसके साथ साथ एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि हिंदी मीडियम के लिए ये Sample Question Paper ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूं, प्लेलिस्ट में जाकर के आप सर्च कर सकते हो। इस वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लिश मीडियम की। तो यहाँ पे जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये आपका क्लास 11th Pol Science का Sample Question Paper है। इसमें आपको टाइम मिलेगा 180 मिनट्स, यानी कि 3 आवर मिलने वाले हैं और टोटल मार्क्स रहेंगे 80। 20 मार्क्स का आपका प्रोजेक्ट होता है, जिसमें आपकी प्रोजेक्ट फाइल 10 मार्क्स की होती है, 10 मार्क्स का आपका वाइवा होता है, जो कि होपफुली आपका हो चुका होगा। उसके बाद बात की जाए, यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस कुछ दिए गए हैं स्टूडेंट्स के लिए, आप सभी के लिए। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 टू 12 जो रहेंगे यहाँ पे वो एम सी क्यूज़ रहेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहने वाले, 1 मार्क का रहेंगे। उसके बाद 13 टू 18 जो सेक्शन बी रहेगा आपका, यहाँ पे आपके 2 मार्कर क्वेश्चन रहेंगे, क्लियर। उसके बाद 19 टू 23 क्वेश्चन की बात करें तो वो रहेंगे आपके 4 मार्कर क्वेश्चन।
क्लियर? यानी कि यहाँ पे फोर मार्कर क्वेश्चन रहने, उसके बाद ट्वेंटी फोर्थ और ट्वेंटी फिफ्थ जो क्वेश्चन रहेंगे, ट्वेंटी फोर्थ रहेगा आपका केस स्टडी बेस्ड और ट्वेंटी फिफ्थ जो रहेगा वो आपका कार्टून बेस्ड क्वेश्चन रहेगा। इस टाइप के कार्टून जितने भी आपकी बुक में दिए गए हैं एनसीईआरटी की बुक में, तो उनको भी मोटे तौर पे एक बार देख लीजिएगा। अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा तो आप उसका डाउट ले सकते हो, क्योंकि कार्टून बेस्ड क्वेश्चंस है वो भी आपके एग्जाम में रहने हैं। उसके बाद twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine और थर्टी ये जो क्वेश्चन रहेंगे वो आपके लॉन्ग आंसर टाइप यानी कि सिक्स मार्कर क्वेश्चन रहेंगे। ओके, तो ये आपका पैटर्न रहेगा। One marker one to twelve, thirteen to eighteen, two marker, nineteen to twenty three, four marker, twenty fourth passage based, twenty fifth cartoon based और ट्वेंटी सिक्स टू थर्टी ये आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन रहेंगे जो कि सिक्स मार्कर रहेंगे। Now let's begin with the section A. चलिए फर्स्ट आपका पहला जो सेक्शन है ए, इसके साथ हम शुरुआत करते हैं। इसमें फर्स्ट आपका क्वेश्चन दिया गया है, फर्स्ट हमारा क्वेश्चन दिया गया है, citizenship consist in the right ordering of loyalties, who said this? ये किसने कहा है? तो इसमें करेक्ट आंसर आपका सी होगा, बॉयड का स्टेटमेंट है ये। उसके बाद सेकंड आपका क्वेश्चन दिया गया है, what is the force behind the legal rights. जो लीगल राइट्स हमें मिलते हैं, लीगल राइट्स यानी कि जिनको हम हिंदी में कहेंगे कानूनी अधिकार जो हमें मिलते हैं, उनके पीछे फोर्स क्या होती है? तो उनके पीछे फोर्स ऑफ लॉ होती है। कानूनी जब लीगल राइट्स है तो लॉ की ही फोर्स होगी वहां पर। तो सी आपका करेक्ट आंसर रहेगा यहाँ पर भी। Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन दिया गया, थर्ड क्वेश्चन है हमारा, द जजेस of the Supreme Court of India retire at the age of, किस एज में रिटायर होते हैं? तो इसमें करेक्ट आंसर आपका बी रहेगा, सिक्सटी फाइव ईयर्स की एज में वो रिटायर हो जाते हैं। हाई कोर्ट के जजेस है वो सिक्सटी टू ईयर्स की एज में रिटायर होते हैं। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर बी रहने आया। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, क्वेश्चन नंबर फोर्थ दिया गया, फोर्थ हमारा क्वेश्चन दिया गया, द नंबर ऑफ जजेस of the Supreme Court is fixed by. Supreme Court में कितने जजेस होंगे, इनके नंबर्स कौन फिक्स करता है? इसमें करेक्ट आंसर आपका रहेगा ए, पार्लियामेंट फिक्स करता है इसको। उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन दिया गया, the Supreme Court sits at, Supreme Court कहाँ बैठती है भाई? ये दिल्ली में बैठती है, तो बी करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। उसके बाद सिक्स्थ जो क्वेश्चन दिया गया, सिक्स्थ क्वेश्चन है हमारा, यूनियन लिस्ट इंक्लूड्स। देखिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग जो पावर्स है वो थ्री लिस्ट में डिवाइड की गई है। तो इसमें यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है, कंकरेंट लिस्ट है। ओके, तो इसमें यूनियन लिस्ट कौन सी होती है? वो लिस्ट होती है जिसके ऊपर केवल सेंट्रल गवर्नमेंट है वो लॉज बनाती है, और इसमें ओरिजिनली नाइन्टी सेवन सब्जेक्ट्स होते हैं। तो सी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए अभी की बात करें तो वन जीरो वन सब्जेक्ट्स हैं, ओके, एट प्रेजेंट, लेकिन ओरिजिनली इसमें नाइन्टी सेवन सब्जेक्ट थे, तो सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिए सेवन्थ आपका क्वेश्चन दिया गया है, सेवन्थ क्वेश्चन है, which one of the following is not a feature of Indian federation. इसमें से क्या है जो इंडियन फेडरेशन का फीचर नहीं है? तो इसमें डी करेक्ट आंसर रहेगा, ड्यूअल सिटीजनशिप इंडिया में नहीं होती है। ओके, नोट पूछा है तो ड्यूअल सिटीजनशिप इंडिया में नहीं होती है। हम चाहे हरियाणा से हो, राजस्थान से हो, यूपी से हो, बिहार से हो, कहीं से भी हो, we all are Indians. USA की बात करें तो वहाँ ड्यूअल सिटीजनशिप होती है, अपने यहाँ पे नहीं होती है।
उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर एट, एट्थ हमारा क्वेश्चन है, according to the seventy third amendment the tenure of panchayats in all states is. देखिए पंचायत जो होते हैं उनका टेन्योर कितना होता है ये हमें बताना है। देखिए फाइव इयर्स का होता है, एक बार अगर पंच या सरपंच चुने जाते हैं तो फाइव इयर्स के लिए चुने जाते हैं, तो सी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन दिया गया, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया कि secular state means, secular state कौन सा होता है, तो इसमें हमें फोर ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें से करेक्ट जो आंसर रहेगा the state is impartial in the matters of religion, कि इसमें स्टेट जो होता है उसका रिलीजन से कोई लेना देना नहीं होता। All citizens remains free to follow any religion और नॉट एट ऑल, कि चाहे वो किसी भी धर्म को माने ना माने उनका पर्सनल मैटर होता है, तो वो ऐसा स्टेट सेक्युलर कहलाता है। वहाँ पे रिलीजन के बेस पे किसी भी टाइप की कोई भी पार्शलिटी नहीं होती है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर टेन दिया गया है, टेंथ हमारा क्वेश्चन है which amendment of the constitution added the word secular in the preamble. कौन सा अमेंडमेंट है जिसके थ्रू सेक्युलर वर्ड को हमारी प्रिम्बल में ऐड किया गया है, पहले नहीं था, ओरिजिनली नहीं था। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा, फोर्टी सेकेंड जो हमारा अमेंडमेंट है उसके थ्रू सेक्युलर वर्ड को हमारी प्रिम्बल में ऐड किया गया। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर इलेवन दिया गया, इलेवंथ क्वेश्चन है which of the following falls exclusively under the union list. इनमें से कौन सा सब्जेक्ट है जो यूनियन लिस्ट में आएगा। देखिए इसमें डी फॉरेन अफेयर्स दिए गए, तो देखिए जो विदेश मामले होते हैं ना जितने जितने वो यूनियन लिस्ट में होते हैं, देश को लेना देना होता है उनसे। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन रहेगा हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन है लास्ट एमसीक्यूज में, with reference to the seventh schedule of the Indian constitution the subjects police and public order is placed under. तो ये किस में आता है, तो ये स्टेट लिस्ट में आता है। पुलिस और पब्लिक ऑर्डर है ये स्टेट लिस्ट में होते हैं, तो ए आपका करेक्ट आंसर रहेगा। तो ये था आपका section A. Now let's move to the next section. अगला जो हमारा सेगमेंट है बी, बी में हमारे रहेंगे टू मार्कर क्वेश्चन। तो इसमें फर्स्ट दिया गया what are PIL cases. PIL cases क्या होते हैं, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन क्या होता है। देखिए हिंदी में बोलते हैं जनहित याचिकाएं, उसी से पता चल जाता है जो जनता के हित की बात करती है वो जनहित याचिकाएं होती है। So legal action that is taken on a human rights और equality equality issue of broad public concern are known as the public interest litigations, यानी कि all those cases which are related to the general public are known as the public interest cases, उनको हम बोलेंगे। यानी कि जो आम जनता से जुड़े होते हैं उन केसेस को हम बोलते हैं पब्लिक इंटरेस्ट केसेस। और जब हम इस टाइप के केसेस के, के लिए हम किसी प्रकार की मान लीजिए कि रिक्वेस्ट डालते हैं कोर्ट में, तो उसको पीआईएल बोलते हैं, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन होता है, याचिकाएं। ओके, तो if the case is successful, अगर केस सक्सेसफुल रहता है it will beneficial for the entire society, ये पूरे सोसाइटी के लिए बेनिफिशियल होता है। इसमें एक व्यक्ति का कोई लेना देना नहीं होता। मान लीजिए किसी पर्सन ने पीआईएल डाल दी इन्वायरमेंट के इश्यू को लेकर के, भाई उसके घर में ही थोड़ा ही धुआं हो रखा है, उसके घर में ही थोड़ा ही सारा पॉल्यूशन हो रखा है, तो ये पब्लिक इंटरेस्ट में है। ओके, तो उनको पीआईएल बोलते हैं। So public interest litigation is a type of a litigation which is related with the public और the larger part of the society, जो कि पब्लिक या लार्जर पार्ट ऑफ सोसाइटी उससे रिलेटेड होते हैं, तो उसको पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन कहेंगे उस याचिका को, और पब्लिक से जुड़े होते हैं तो इनको पब्लिक रिलेटेड केस भी कह सकते हैं। उसके बाद फोर्टीन आपका क्वेश्चन है, टू मार्कर क्वेश्चन है, which are the two important development functions performed by the Zila Parishad. Zila Parishad है उसके दो फंक्शन बताने, डेवलपमेंटल फंक्शन। देखिए फर्स्ट है इसका, it makes development plans at the district level. देखिए पूरी डिस्ट्रिक्ट के जो डेवलपमेंट प्लान है that is prepared by the Zila Parishad. Second, it also regulates the money distribution among all the gram panchayat. जितनी भी ग्राम पंचायत होती है उस डिस्ट्रिक्ट में, तो वहाँ पे मनी डिस्ट्रीब्यूशन का मैटर है वो भी जिला परिषद ही देखता है। ओके, तो ये दो फंक्शन हो गए। कौन से फंक्शन बताने थे? डेवलपमेंटल फंक्शन हमें बताने थे। उसके बाद फिफ्टींथ हमें क्वेश्चन दिया गया, write two demerits of the federal form of government. Federal form of government कौन सी होती है भाई? संघ संघीय सरकार होती है, जैसे इंडिया में federal form of government is a type of government in which we have the two or more than two levels of the government, जहाँ पे गवर्नमेंट के दो से ज़्यादा, दो या दो से ज़्यादा लेवल होते हैं। जैसे अपने यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट है, then there is a state government, then there is a local government, है ना, अलग अलग। तो ये फेडरल गवर्नमेंट, इसकी कमियां बताइए। इसमें कमियां क्या है? डिमेरिट्स हमें बतानी। पहला है तो it is insufficient because of the diversity of law and administration. देखिए यहाँ पे ये कहा जाता है कि ये थोड़ी सी इनसफ इनसफिशिएंट कह सकते हैं, आ, या यूँ कह सकते हैं कि लेस पावरफुल, लेस इफेक्टिव कह सकते हैं, लेस इफेक्टिव हो जाती है क्योंकि इसमें शक्तियाँ और कानून दोनों बंट जाते हैं आपस में। जब बंट जाते हैं तो दिक्कत आती है कई बार कोऑर्डिनेशन में, पहला ये। Second, there is always a tug of war between the national and local interest के बीच में, या नेशनल या लोकल गवर्नमेंट है उसके बीच में कई बार रस्साकसी भी चलती रहती है। जैसे दिल्ली गवर्नमेंट है और सेंट्रल गवर्नमेंट है, चलता रहता है। ओके, तो ये कुछ इश्यूज है, इससे डेवलपमेंट है वो अफेक्ट होता है कहीं ना कहीं। उसके बाद नेक्स्ट है write two functions of the block samiti। भाई जिला परिषद वाले सेम ही लिख सकते हो आप, वो जिला के लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट के लेवल पे, और ये ब्लॉक के लेवल पे होता है। ब्लॉक कैसे बनता है? देखिए ब्लॉक समिति होती है, एक गांव, दो गांव, तीन गांव, तीन चार गांवों को मिला करके एक ब्लॉक समिति बना दी जाती है डिस्ट्रिक्ट के, ठीक। यानी कि सिंगल विलेज के लिए तो एक पंचायत होती है, दो तीन विलेजेस को मिला दिया तो वो हो गई ब्लॉक समिति। क्लियर। अब इसके काम क्या होते हैं, फंक्शन क्या होते हैं, ये हमें बताना है। First, it supervise the working of the village panchayat. जो विलेज पंचायत है उनके काम को सुपरवाइज करती है ब्लॉक पंचायत या ब्लॉक समिति। It arrange funds from the government for block development programmes. जो ब्लॉक डेवलपमेंट प्रोग्राम्स है उसके लिए वो गवर्नमेंट से फंड अरेंज करती है, तो ये इनके फंक्शन होते हैं। उसके बाद आप जनरल भी लिख सकते हो कि to implement the government policies को इम्प्लीमेंट करना, ये भी ब्लॉक समिति का ही काम होता है। To aware the people लोगों को अवेयर करना अबाउट द गवर्नमेंट पॉलिसीज़, ये भी इसी ब्लॉक समिति का काम होता है। ओके, ये सब कुछ भी मेंशन किया जा सकता है। Now let's move to the next question. Next हमें दिया गया क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। सेवनटीन्थ हमारा क्वेश्चन है, mention two provisions of seventy fourth amendment act. Seventy fourth amendment act, देखिए सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ दोनों एक साथ आए थे 1992 में। तो इनमें से क्या था कि जो सेवेंटी थर्ड था that was for the rural local government, seventy fourth was for the urban local government से रिलेटेड था। तो इसके दो हमें बताने हैं कि क्या कुछ था उसमें। पहला था कि seventy fourth amendment brought the municipality system to urban India. देखिए इससे म्यूनसिपैलिटी सिस्टम को अर्बन एरिया में लाया गया था, इंप्लीमेंट किया गया था। Second, one third reservation for women was given under this seventy fourth amendment के थ्रू। महिलाओं के लिए वन थर्ड, थर्टी थ्री परसेंट रिजर्वेशन दिया गया था अर्बन लोकल बॉडीज में। और थर्ड था reservation for S Cs and S Ts also given through the seventy fourth amendment के थ्रू। एस सीज और एस टीज है उनके लिए भी रिजर्वेशन दिया गया था। ओके, तो ये सब कुछ चीज़ें हुई थी सेवेंटी फोर्थ में। किसके लिए था? अर्बन लोकल बॉडीज के लिए था। क्लियर। उसके बाद एटीन्थ है, what are legal rights. Legal rights कौन से होते हैं, कानूनी अधिकार कौन से होते हैं? A legal right is an interest accepted and protected by the law. कि लीगल राइट वो राइट होते हैं, वो अधिकार होते हैं जो कानून के द्वारा एक्सेप्ट भी किया जाते हैं और कानून के द्वारा प्रोटेक्ट भी किया जाते हैं। यानी कि वो कानून है वो कहता है कि ठीक है ये आपके पास राइट है, और अगर छीना तो क्या करेंगे, वो कहता है हमारे पास आना, हम बताएंगे। Okay, so legal right is an interest accepted and protected by law and also any debasement of any legal right is punishable by law. ये जो लीगल राइट है, क्योंकि इसके पीछे लॉ की पावर होती है, तो अगर डिसबेसमेंट होता है, मान लीजिए कि डिबेसमेंट होता है, डिबेसमेंट मतलब कि अगर इसका उल्लंघन किया जाता है तो क्या होगा डिबेसमेंट में, कि इसके थ्रू पनिशमेंट भी दी जा सकती है। क्लियर। तो ये होते हैं लीगल राइट्स। उसके बाद नेक्स्ट हमारा सेगमेंट है सेक्शन सी। यहाँ पे हमें दिए गए हैं कुछ फोर मार्कर क्वेश्चन। तो इसमें देखिए नाइनटीन्थ क्वेश्चन दिया गया, give some suggestions to ensure speedy and inexpensive justice in India. कि हमें कुछ सजेशन देने ताकि इंडिया में जल्दी से और सस्ते में न्याय, जस्टिस लोगों को मिल सके, इसके लिए कुछ सजेशन देना हमें। देखिए first, in every state of India the Lok Adalat should be established and organised. कि हर स्टेट में लोक अदालत है वो एस्टेब्लिश की जानी चाहिए, हर एक स्टेट में ये होनी चाहिए, क्योंकि लोक अदालत में डिसीजन है वो जल्दी जल्दी आते हैं। Second, to have the speedy justice, to have the speedy justice the pending cases should be decided by the courts at the earliest. अगर स्पीडी जस्टिस के लिए ये भी जरूरी है जो लाखों केसेस पेंडिंग है उनको जल्दी से जल्दी डिसाइड करे कोर्ट।
इसके साथ साथ government should establish new courts as and when needed, कि जहाँ तक ज़रूरत हो नए कोर्ट सेटअप किया जाए। देखिए अगर हम बात करें लास्ट थर्टी फोर्टी ईयर से तो कोर्ट्स उतने ही अपने, जबकि पॉपुलेशन है वो लगभग डबल हो चुकी है ऑलमोस्ट, तो ज़रूरी है कि नए कोर्ट भी सेटअप किए जा सकते हैं। The court fees as well as the fees of the advocates should be controlled and minimised. इसके साथ साथ कोर्ट की फीस है या एडवोकेट की फीस है वो कंट्रोल्ड और मिनिमाइज्ड होनी चाहिए। ओके, वो ऐसा नहीं कि मनमर्जी की फीस होनी चाहिए, तो ये किए जा सकते हैं for speedy and inexpensive justice के लिए। Now let's move to the next question. Question number 20 हमें दिया गया, ट्वेंटी हमारा क्वेश्चन रहेगा। Write four main differences between Indian federation and the American federation में हमें डिफरेंस बताने हैं, टू थ्री बता दोगे तो भी चलेगा। देखिए फर्स्ट दिया गया the constitution of US is very non flexible than the Indian constitution. देखिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है दैट इज क्वाइट फ्लेक्सिबल, उसको जैसे मर्जी चाहे हम तोड़ मरोड़ मतलब चेंज कर सकते हैं, अमेंड कर सकते हैं, जबकि यूएस का कॉन्स्टिट्यूशन है वो नॉन फ्लेक्सिबल है। Second, while the US has the presidential form of government, India has the parliamentary form of government. Constitution के अकॉर्डिंग वहाँ पे प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, वहाँ पे हेड ऑफ द और गवर्नमेंट के जो हेड हैं वो वहाँ पे प्रेसिडेंट होते हैं, अपने यहाँ पे गवर्नमेंट के हेड प्राइम मिनिस्टर होते हैं। तो हमारे यहाँ पे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। और इसके अलावा तीसरा थर्ड जो डिफरेंस है, difference in the citizenships. We have the, अगर हमारी बात करें तो हमारे यहाँ पे एकल, ओके, हमारे यहाँ पे सिंगल सिटीजनशिप है, और अगर हम यूएसए की बात करें तो वहाँ पे ड्यूल सिटीजनशिप है, तो ये भी एक डिफरेंस है। क्लियर, तो ये ट्वेंटीथ हो गया। Now let's move to the next one, twenty first हमारा रहेगा। ट्वेंटी फर्स्ट जो हमें क्वेश्चन दिया गया, give any four changes incorporated in the Panchayati Raj Act to improve the Panchayati Raj को इम्प्रूव करने के लिए कौन से चार चेंज किए गए। पहला जो चेंज लेके आए थे 1992 में जो पंचायती राज एक्ट के थ्रू, एक तो ये था state election commission was established in every state, her state में एक स्टेट इलेक्शन कमीशन है वो एस्टेब्लिश किया गया था। एंड द मेन फंक्शन क्या है इसका, मेन फंक्शन है जो फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने लोकल बॉडीज़ के ऑन टाइम, टाइमली इलेक्शन के लिए पहले ये कमी रहती थी, तो एक तो ये किया गया। सेकंड है reservation for the S C and S Ts के लिए रिजर्वेशन दी गई है। And also there is a reservation for women, one third reservation of women के लिए दी गई इस एक्ट के through. Fixed duration of the local government की ड्यूरेशन है वो फिक्स कर दी गई। Earlier it was not fixed, कभी फाइव ईयर्स के बाद इलेक्शन होते थे, कभी टेन के बाद, और कभी भूल भी जाते थे। ओके, ऐसा होता था। अब five years means five years. Okay, इसके साथ साथ separate powers and sources of revenue. अब लोकल गवर्नमेंट के लिए पहले क्या था कि there was the local government पहले थी, लेकिन क्या था, उनके पास ना तो पावर थी, ना रेवेन्यू था, ना पैसा था, ना पावर थी, तो करते क्या, नाम की थी। अब क्या किया गया कि उनकी सेपरेट उनको पावर्स दे दी गई, उनके सोर्स ऑफ रेवेन्यू वो भी फिक्स कर दी गई, तो अभी ज़्यादा इफेक्टिव हो गई है। ओके, तो ये सारे चेंजेज आए हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। देखिए थोड़ा सा हम फास्ट ले रहे हैं क्योंकि आप पहले ही सिलेबस को कर चुके हो, तो यहाँ पे हम एक हिंट आपको दे रहे हैं, आंसर्स मत लीजिए इनको, आप यूँ सोच सकते हैं कि ये हिंट आपके लिए। Just mention the four forces that threaten the growth of the secular state India. देखिए इंडिया के सेकुलरिज्म के लिए क्या कुछ खतरे हैं, कौन कौन से थ्रेट्स हैं, तो उसमें एक तो कम्युनलिज्म है। Communalism means religion based politics है, वो बड़ा खतरा है कि वो वोट बैंक के लिए कई बार कुछ भी किया जा सकता है, तो वो एक बड़ा खतरा है सेकुलरिज्म के लिए। सेकेंड है religious intolerance that is increasing quite a lot during these periods. अगर हम सोशल मीडिया के पीरियड की बात करें तो काफ़ी बढ़ गया है, एक दूसरे धर्म को लेकर के छींटाकशी ज़्यादा होती है, तो ये भी एक सेक्युलरिज्म के लिए एक बड़ा थ्रेट है। इसके साथ साथ डिफेक्टिव एजुकेशनल सिस्टम, इंडिया का एजुकेशनल सिस्टम है that is quite defective. It means that we are unable to generate that type of the जैसे सेक्युलरिज्म है जो ब्लड में जनरेट हो जानी चाहिए थी, वो हम एजुकेशन सिस्टम के थ्रू जनरेट ही नहीं कर पाए हैं, वो भी कहीं ना कहीं हमारा ड्रॉबैक रहा है जो सेक्युलरिज्म के लिए थ्रेट है। इसके साथ पोवर्टी, पोवर्टी का मतलब ये होता है कि जब बंदा पुअर हो ना तो वो कई बार कुछ चीज़ें पैसे के लिए या कुछ ऐसी चीज़ें कर सकता है जो कि देश की सेक्युलरिज्म के लिए दिक्कत वाली बात हो सकती है। ओके, तो ये कुछ थ्रेट्स हैं। उसके बाद ट्वेंटी थर्ड हमारा क्वेश्चन रहेगा, twenty third question that is also a four marker question. Twenty third की बात करें तो यहाँ पे पूछा गया कि how was the constitution of India has ensured independent of the judiciary. हमारे यहाँ पे जुडिशरी अब इंडिपेंडेंट है, <clears throat> सॉरी इंडिपेंडेंट कैसे है, इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में क्या कुछ किया गया। तो पहला है protecting salaries and services conditions of the जजेस। जो protecting salaries and service conditions of the जजेस, जो जजेस की सैलरीज है वो सर्विस कंडीशन है, वो प्रोटेक्शन कहाँ से मिलती है, कॉन्स्टिट्यूशन से मिलती है। ना तो वो डिपेंड करते हैं एग्जीक्यूटिव के ऊपर, ना ही वो डिपेंड करते हैं हमारी पार्लियामेंट के ऊपर। ओके, उन ऑर्गन्स के ऊपर डिपेंड नहीं करते, तो इससे वो इंडिपेंडेंटली अपना वर्क कर पाते हैं। Okay, second, prohibiting the जजेस from carrying on practice in courts of law after the retirement. इसके साथ साथ there is a complete ban on the जजेस to carry on the practice after the retirement. अब देखिए ये भी ज़रूरी है इंडिपेंडेंसी के लिए, फ्री एंड फेयर जस्टिस के लिए ज़रूरी है कि रिटायरमेंट के बाद जजेस के ऊपर कंप्लीटली बैन होता है कि वो प्रैक्टिस करेंगे, एज ये नहीं कि ब्लैक कोट पहन के वो आ गए और कोर्ट में आकर के बैठ जाएंगे तो इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर सकते हैं, तो वो उनके ऊपर बैन लगाया गया। इससे भी फ्री एंड फेयर जस्टिस है वो इंश्योर होता है। इसके साथ साथ प्रोवाइडिंग सिंगल जुडिशरी, हमारे यहाँ पे सिंगल जुडिशरी सिस्टम है, हर स्टेट का अपना नहीं है। अपने यहाँ पे there is a high court for each and every state. उसके बाद सुप्रीम कोर्ट है वो सिंगल है और सुप्रीम कोर्ट के डिसीजंस होते हैं वो पूरे देश के लिए like that of a law होते हैं। ओके, तो इससे भी कहीं पर भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो पाता। इसके साथ साथ ensuring security of the tenure of the जजेस, जैसे वंस द जजेस are appointed they are almost impossible to remove from their post, कि एक बार उनको अगर अपॉइंट कर दिया तो बिना बात के उनको हटाया नहीं जा सकता। ओके, बहुत बड़ा अगर मसला हो जाए तो वो अलग बात है, उसकी भी एक लंबी चौड़ी प्रोसेस है, अदरवाइज उनको रिमूव नहीं किया जा सकता। तो इससे भी उनमें ये रहता है कि भाई हम एक बार अलग हैं ना तो हम कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चलेंगे, कोई पॉलिटिकल पार्टी उनको प्रेशराइज नहीं कर पाती। So all these things has been done in our constitution that ensure the independency and the free and fair justice in India. उसके बाद सेक्शन डी दिया गया है। सेक्शन डी की बात करें तो इसमें ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है। इसमें हमें दिया गया एक पैसेज और इस पैसेज पे बेस्ड आपके रहेंगे क्वेश्चंस। ओके, फर्स्ट रहेगा वन मार्कर, सेकंड वन मार्कर और थर्ड रहेगा आपका टू मार्कर। इसको सॉल्व कर लीजिएगा। उसके बाद ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आपको दिया गया है, ये आपका कार्टून बेस्ड क्वेश्चन है। ट्वेंटी फिफ्थ इस पर बेस्ड फिर क्वेश्चन पूछे गए हैं कि what message does the cartoon convey. देखिए दिस कार्टून, ये कार्टून किसके रिगार्डिंग है? This cartoon is regarding the demand of the new states on the basis of the language and culture, and this cartoon is conveying the message that the demand, जो डिमांड थी न्यू स्टेट्स की, that increase day by day. Each and every part of the country was demanding new states on the basis of the language. तो ये कुछ ये बता रहा है। और ये कैसे हुआ? ये ऐसे हुआ कि 1956 में अपने यहाँ पे स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन है वो सेटअप किया गया था। तो उसके बाद लोगों ने कल्चर या फिर लैंग्वेज के बेस पे डिमांड करनी शुरू कर दी थी। और स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन है वो सेटअप किया गया था कब? 1953 में सेटअप किया गया था और 1956 में पहला स्टेट बना था लैंग्वेज के बेस पे, that was the Andhra Pradesh. Okay, ये सब कुछ आपको बताना है। तो ये जो कार्टून आपके एन सी ई आर टी में दिए गए हैं तो उनको थोड़ा सा देख लीजिएगा। उसके बाद सेक्शन ई जो रहेगा इसमें आपको क्वेश्चन दिए गए हैं long answer type question, six marker. इसमें से आपको यानी फाइव क्वेश्चन करने हैं। जैसे फर्स्ट है आपका what are the rights, distinguish between the rights and claims. Rights क्या होते हैं और राइट्स और क्लेम में डिफरेंस क्या होता है, हमने चैप्टर डिस्कस किया तो चैप्टर के साथ हमने इस चीज़ की बात की है, तो इंपॉर्टेंट है ये, वैसे भी इंपॉर्टेंट है, इसको करना है आपको। उसके बाद है what are the hindrances to good citizenship, also explain how can they be removed. अच्छी सिटीजनशिप के लिए कौन कौन सी समस्याएं या बाधाएं होती है और उनको कैसे रिमूव किया जा सकता है, तो ये आपको बताना है। तो देखिए इसमें इंडोलेंस का मतलब होता है इनएक्टिविटी की, जब हम एक्टिव ना हो अपने ड्यूटीज़ को लेकर के तो वहाँ पे प्रॉब्लम आती है कि हम अच्छे सिटीजन नहीं बन पाते। जैसे illiteracy, if the person is illiterate अगर कोई पर्सन इलिटरेट है तो वो अपने राइट्स को लेकर के अवेयर नहीं होगा। ओके, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा वो सोया रहेगा, तो यहाँ पर भी वो अच्छा सिटीजन नहीं बन पाता। Poverty, caste system, party spirit, कई बार समझते हैं कि पार्टी सब कुछ है, हम देश को या फिर लॉजिक भूल जाते हैं, अंधे हो जाते हैं, तो ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम होती है अच्छे सिटीजन होने में। और इसके साथ साथ communalism, communalism means that once जब हम रिलीजन को कहीं ना कहीं देश के साथ आगे ले आते हैं तो वहाँ पर भी कई बार इश्यूज आ जाते हैं। तो ये सब कुछ थोड़ा सा डिटेल में देख लीजिएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद ट्वेंटी एट्थ हमें क्वेश्चन दिया गया है, ट्वेंटी एट्थ हमारा क्वेश्चन है, describe the main points of secularism embodied in constitution of India. क्या बताना है हमें? हमें हमारे सेक्युलरिज्म के मेन पॉइंट्स बताने हैं जो एम्बॉडीड हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। ओके, देखिए सेक्युलरिज्म क्या होता है। सेक्युलरिज्म जैसे India is a secular country, तो इंडिया सेक्युलर कैसे है? सेक्युलर कंट्री का मतलब है कि we don't have any official religion, each and every citizen free to follow any religion और not at all. किसी भी धर्म को माने ना माने उसका ये पर्सनल मैटर होता है। And there is no discrimination on the ground of the religion. Religion के बेस पर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, चाहे वो जॉब के मामले में हो, एडमिशन के मामले में हो। तो इसे हम कहेंगे कि India is a secular country. Okay, अब ये आपको एक्सप्लेन करना है कि कैसे हैं, क्या कुछ इसमें दिया गया। इसके साथ साथ आप एक्सप्लेन कर सकते हो कि we are having one fundamental right, right to the freedom of religion, वो सेपरेटली हमें दिया गया। ओके, तो वो सब कुछ मेंशन करके इस क्वेश्चन को आप कंप्लीट करोगे। उसके बाद ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन है, what do you mean by council of ministers, explain in detail. Council of ministers means uh, it includes all type of the ministers including the prime minister, इसमें आ जाते हैं। एंड उसमें आप एक्सप्लेन करोगे कि there are the three types of the three types या three categories of the ministers. उसमें आ जाते हैं कैबिनेट मिनिस्टर्स, उनका बताओगे कि ये सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं and these are the incharges of the most important ministry के इंचार्जेस होते हैं। उसके बाद minister of state with independent charges होते हैं जिनके पास लेस इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री होती है, डिपार्टमेंट होते हैं। और minister of states third type के होते हैं, वो डिप्टी मिनिस्टर की तरह होते हैं, वो असिस्ट करते हैं कैबिनेट मिनिस्टर्स को। और मोस्ट ऑफ द जो डिसीजंस होते हैं, मेजर डिसीजंस होते हैं, वो कैबिनेट मिनिस्टर्स लेते हैं। ओके, तो ये सब कुछ आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। उसके बाद what are the main features of the federalism. Federalism के मेन फीचर्स बताने, ये आप टेंथ क्लास में भी कर चुके हो, तो फोर फाइव फीचर्स आपको एक्सप्लेन करने हैं, चैप्टर में भी हम डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद थर्टी फर्स्ट आपका जो क्वेश्चन रहेगा, illustrate with suitable examples the factors that lead to the emergence of the nationalist feelings. आपको एग्जाम्पल्स देके बताने कि कौन से फैक्टर थे वो नेशनलिज्म के राइज के लिए रिस्पॉन्सिबल थे। ओके, देश में जो नेशनलिज्म की शुरुआत होती है तो वो क्यों हुई थी, तो कई सारे फैक्टर्स थे उसमें, जैसे role of the French Revolution, role of the philosophers, role of the media कह सकते हैं, print media, role of the Indian leaders, role of English language, इसके साथ साथ हम कह सकते हैं role of the picture of Bharat Mata, okay. इसके साथ साथ ट्राई कलर, नेशनल फ्लैग, ऐसे कई सारे फैक्टर्स हैं, उसमें से कुछ आप लिख सकते हो, उसको एक्सप्लेन कर सकते हो। तो ये रहेगा आपका Sample Question Paper, इसको शेयर कर दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल के ऊपर। तो वहाँ पर कैसे आप हमसे जुड़ सकते हो, तो देखिए उसका लिंक है आपकी स्क्रीन के ऊपर विजिबल है, तो उसके थ्रू आप कनेक्ट हो सकते हो। और इसके साथ साथ इंस्टा पर भी आप मेरे साथ गपशप कर सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये हेल्पफुल लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके साथ साथ हमने चैप्टर्स को समराइज़ करके हिंदी मीडियम में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ऑलमोस्ट आपका सिलेबस पूरा हो चुका है। तो अगर आपको वो वीडियोस लगे कि हाँ मुझे क्विक रिवीजन चाहिए कि मोटे तौर पे कंसेप्ट क्लियर हो जाए, तो आप जाइए प्लेलिस्ट में class 11th pol science most important questions and notes के अलग से प्लेलिस्ट है, वहाँ पर सारा आपको कंटेंट मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.